हेलो एवरीवन, मैं Dr Rekha आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको fatty liver के बारे में कुछ जानकारी दूंगी। fatty liver kya hota h? जब हमारा जो लीवर होता है उसमें फैट का डिपॉजिशन होना शुरू हो जाता है, जब उसमें एक्सेसिव फैट जो है वो डिपॉजिट हो जाता है और वो फैटी हो जाता है तो उसे fatty liver कहा जाता है। fatty liver होने के कारण क्या होते हैं, क्यों fatty liver हो रहा है? आजकल के दौर में क्या हो गया कि हम लोगों की जो लाइफ हो गई है वो बहुत ज़्यादा सेडेंटरी हो गई है। हमें मेंटल स्ट्रेस तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिजिकली हम बहुत ज़्यादा इनएक्टिव हो चुके हैं, जिस वजह से क्या होता है कि हमारी बॉडी में क्या होता है कि फ़ैट का डिपॉजिशन होना शुरू हो जाता है। कि सेडेंटरी लाइफ है, आप एक जगह बैठे रहने वाला काम करते हैं तो उसकी वजह से आपको fatty liver हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खाते हैं, बहुत ज़्यादा फैटी फूड खाते हैं तो उस वजह से भी आपको fatty liver हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रीट फूड खाते हैं, मैदा का सेवन आप बहुत ज़्यादा करते हैं तो उस वजह से भी आपको fatty liver होने के चांसेस होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा मेडिसिन्स लेते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा पेन किलर्स, एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा लेते हैं तो उस वजह से भी आपका जो लीवर है वो फैटी हो सकता है। अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, बहुत ज़्यादा नॉनवेज लेते हैं, नॉनवेज में भी ऑयली अगर आप उसको बहुत ज़्यादा स्पाइसी नॉनवेज बना लेते हैं तो उस वजह से भी क्या होता है कि आपको fatty liver होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा इनएक्टिव हैं, मतलब सेडेंटरी लाइफ है, आपने खाना खाया और आप बैठ गए, उस वजह से भी क्या हो सकता है कि आपका जो लीवर है वो फैटी हो सकता है। तो अगर आपको fatty liver हो जाता है तो क्या-क्या सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं? अगर आपको fatty liver है तो उसमें सबसे पहले क्या होता है कि आपको गैस होनी शुरू हो जाएगी, गैस एसिडिटी होनी शुरू हो जाती है, इंडाइजेशन होना शुरू हो जाता है, आपका जो वेट है वो कम होना शुरू हो जाता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस जो है वो आपको महसूस होनी शुरू हो जाती है, एसिडिटी, खट-, खट्टी डकारें आना, खाने का अच्छे से पाचन ना होना और कॉन्स्टिपेशन हो जाना, कब्ज़ की शिकायत हो जाना, पेट हमेशा फूला फूला रहना, कम खाना खाने पे भी ऐसा लगना कि जैसे बहुत सारा खाना आपने खा लिया है और पेट का हर समय फूला फूला रहना, ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं ये fatty liver ke symptoms होते हैं। अगर आपको कुछ भी इस टाइप के सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, खाना डाइजेस्ट, खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा गैस बन रही है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो रही है, ख-, भूख नहीं लग रही है, वेट लॉस हो रहा है आपका, तो आप एक बार अपना अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं। उसमें क्या है वो डिटेक्ट हो जाएगा कि आपको, अ, fatty liver है या नहीं है। तो अब बात करते हैं कि अगर fatty liver है तो हमें क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए।
अगर आपको fatty liver है तो सबसे पहले अपनी जो डाइट है उसको बैलेंस कीजिए। उसमें से जो आप फैट बहुत ज़्यादा ले रहे हैं उसे अवॉइड कीजिए। अगर आप फ्राइड फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं तो उसे अवॉइड कीजिए। अगर आप ब्रेकफास्ट में बहुत ज़्यादा पराठे लेते हैं, पूरियाँ लेते हैं, बहुत तला हुआ खाना खाते हैं तो उसे अवॉइड करिए। सिंपल डाइट लेना शुरू करिए। लीवर की एक खासियत होती है कि अगर वो फैटी हो गया है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो उसके अंदर पावर भी होती है कि वो उसको बहुत जल्दी ठीक भी कर लेता है। अगर आपको fatty liver है, ग्रेड वन का fatty liver है, तो आप अगर अपनी डाइट को मैनेज कर लेंगे, डाइट अच्छी कर लेंगे, आप एक्सरसाइज करना शुरू कर देंगे, अपनी बॉडी को एक्टिव करना शुरू कर देंगे, तो जो ये fatty liver है ये बिना मेडिसिन के भी ठीक हो जाता है। लीवर के अंदर एक बहुत अच्छी खासियत होती है कि अगर आप थोड़ा सा ध्यान अपनी बॉडी का रखेंगे तो अपने आप से लीवर जो है वो ठीक होना शुरू हो जाता है। तो आपको क्या करना है, एक्सरसाइज करनी है, अपने आप को एक्टिव रखना है, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड नहीं खाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं तो प्लीज़ उसे छोड़ दीजिए या कम कर दीजिए। और नॉन वेजिटेरियन अगर आप बहुत ज़्यादा है तो उसे कम स्पाइसी बनाइए, बहुत ज़्यादा तेल, नमक, मिर्च मसाला इसे बहुत कम करिए और लाइट फूड पे आ जाइए। और अपना जो सीजनल वेजिटेबल्स हैं, सीजनल फ्रूट्स हैं, इन सब चीज़ों को लेना शुरू कर दीजिए। अगर आप अपनी डाइट को इम्प्रूव कर देंगे और अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव कर देंगे तो आपका fatty liver वैसे ही ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर फिर भी आपको fatty liver की दिक्कत है, बहुत ज़्यादा अगर fatty liver है, तो आप उसमें homoeopathic मेडिसिन ले सकते हैं, जिसको लेने से आपका fatty liver बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मेडिसिन का नाम है कालमेघ मदर टिंचर। कालमेघ मदर टिंचर को आपको कैसे लेना है, इसकी ट्वेंटी ड्रॉप्स आपको आधे कप पानी में डालकर सुबह, दिन में और शाम को तीन बार पीनी है। कंटिन्यू अगर आप इस मदर टिंचर को लेते हैं तो धीरे धीरे जो आपका लीवर फैटी हो चुका है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और fatty liver से आपको निजात मिल जाएगी। अगर आपको fatty liver है तो इसे बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिए। भले ही लीवर बहुत जल्दी रिपेयर हो जाता है, लेकिन अगर आप अपने लीवर का ध्यान नहीं देते हैं, आपको fatty liver है फिर भी आप फैटी चीज़ें लेते रहते हैं, अल्कोहल लेते रहते हैं, तो धीरे-धीरे जो fatty liver है वो सिरोसिस में कन्वर्ट हो जाता है और उससे क्या होता है कि पेशेंट को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो अगर आपको fatty liver है तो अपना ध्यान रखना शुरू कीजिए, अपनी बॉडी को एक्टिव करना शुरू कीजिए, योगा एक्सरसाइज करना शुरू कीजिए और अपनी डाइट को बैलेंस करना शुरू कर दीजिए, तो आपका जो fatty liver है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आशा करती हूँ कि आपको fatty liver के बारे में कुछ जानकारी मिली होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.